part35 Shri गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री Ramcharitmanas ayodhyakand. काम कोहु मद मन मान न मोहा, लोभ न क्षोभ न राग न द्रोहा, जिनके कपट दंभ नहीं माया, तिनके हृदय बसहु रघुराया।
जिनके न तो काम, क्रोध, मद, अभिमान और मोह है, न लोभ है, न शोभ है, न राग है, न द्वेष है और न कपट, दंभ और माया ही है। हे रघुराज, आप उनके हृदय में निवास कीजिए।
सबके प्रिय सबके हितकारी, दुख सुख सरिस प्रशंसागारी, कहीं सत्य प्रिय बचन बिचारी, जागत सोवत सरन तुम्हारी।
जो सबके प्रिय और सबका हित करने वाले हैं, जिन्हें दुख और सुख तथा प्रशंसा और गाली समान है, जो विचार कर सत्य और प्रिय वचन बोलते हैं तथा जो जागते सोते आपकी ही शरण है।
तुमहि छाड़ी गति दूसरी नाही, राम बसौं तिनके मन माही। जननी सम जानहि पर नारी, धनु पराव विष ते विष भारी।
और आपको छोड़कर जिनके दूसरी कोई गति नहीं है, हे राम जी, आप उनके मन में बसिए, जो पराई स्त्री को जन्म देने वाली माता के समान जानते हैं और पराया धन जिन्हें विष भी भारी विष है।
जे हर्षई पर संपत्ति देखी, दुखित होई पर विपति विशेषी। जिनहि राम तुम प्राण पियारे, तिनके मन शुभ सदन तुम्हारे।
जो दूसरों की संपत्ति देखकर हर्षित होते हैं और दूसरे की विपत्ति देखकर विशेष रूप से दुखी होते हैं, और हे राम जी, जिन्हें आप प्राणों के समान प्यारे हैं, उनके मन आपके रहने योग्य शुभ भवन है।
स्वामी सखा पितु मातु गुरु, जिनके सब तुम तात, मन मंदिर तिनके बसहूँ, सिय सहित दो रात। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रव उसो दशरथ अजिर बिहारी।
हे तात, जिनके स्वामी, सखा, पिता, माता और गुरु सब कुछ आप ही हैं, उनके मन रूपी मंदिर में सीता सहित आप दोनों भाई।
अब गुण तजी सबके गुण गयई, विप्र धेनु हित संकट सयई। नीति निपुण जिनके जग लीका, घर तुम्हार तिन कर मनुलीका।
जो अवगुणों को छोड़कर सबके गुणों को ग्रहण करते हैं, ब्राह्मण और गौ के लिए संकट सहते हैं, नीति निपुणता में जिनकी जगत में मर्यादा है, उनका सुंदर मन आपका घर है।
गुण तुम्हार समझऊ निज दोसा, जेहि सब भांति तुम्हार भरोसा। राम भगत प्रिय लागहि जेहि, तेहि उर बसहु सहित बैदेही।
जो गुणों को आपका और दोषों को अपना समझता है, जिसे सब प्रकार से आपका ही भरोसा है और राम भक्त जिसे प्यारे लगते हैं, उसके हृदय में आप सीता सहित निवास कीजिए।
जाति पाति धनु धर्म बड़ाई, प्रिय परिवार सदन सुखदाई। सब तजि तुमहि रहै लई लाई, तेहि के हृदय रहूँ रघुराई।
जाति पाति धन धर्म बड़ाई, प्यारा परिवार और सुख देने वाला घर, सबको छोड़कर जो केवल आपके ही हृदय में धारण किए रहता है, हे रघुनाथ जी, आप उसके हृदय में रहिए।
सरगु नरकु अब बरगु समाना, जै तै देख धरे धनु बाना। करम बचन मन राउर चेरा, राम करऊँ तेहि के उर डेरा।
स्वर्ग, नरक और मोक्ष जिसकी दृष्टि में समान है, क्योंकि वह जहां तहां केवल धनुष बाण धारण किए आपको ही देखता है, और जो कर्म से, वचन से और मन से आपका दास है, हे राम जी, आप उसके हृदय में डेरा कीजिए।
जाहि न चाहे कबहु कछु, तुम सन सहज सनेहू। बसहु निरंतर तासु मन, सो राउर निज गेहूँ। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
जिसको कभी कुछ भी नहीं चाहिए और जिसका आपसे स्वाभाविक प्रेम है, आप उसके मन में निरंतर निवास कीजिए, वह अप, आपका अपना घर है।
यही विधि मुनि बर भवन दिखाए, बचन सप्रेम राम मन भाए। कह मुनि सुनहु भानुकुल नायक, आश्रम गयउँ समय रघु सुखदायक।
इस प्रकार मुनि श्रेष्ठ वाल्मीकि जी ने श्री रामचंद्र जी को घर दिखाए। उनके प्रेम पूर्ण वचन श्री राम जी के मन को अच्छे लगे। फिर मुनि ने कहा, हे सूर्य कुल के स्वामी, सुनिए, अब मैं इस समय के लिए सुखदायक आश्रम कहता हूँ, निवास स्थान बतलाता हूँ।
चित्रकूट गिरि करहु निवासु, तह तुम्हार सब भांति सुपासु। सैलु सुहावन कानन चरु, करी के हरि मृग बिहग बिहारू।
आप चित्रकूट पर्वत पर निवास कीजिए, वहां आपके लिए सब प्रकार की सुविधा है। सुहावना पर्वत है और सुंदर वन है। वह हाथी, सिंह, हिरन और पक्षियों का विहार स्थल है।
नदी पुनीत पुराण बखानी, अत्रि प्रिया निज तप बल आनी। सुरसरी धार नाउ मंदाकिनी, सो सब पातक पोतक डाकिनी।
वहाँ पवित्र नदी है जिसकी पुराणों से प्रशंसा की है और जिसको अत्रि ऋषि की पत्नी अनुसुईया जी अपने तपो बल से लाई थी। वह गंगा जी की धारा है। उसका मंदाकिनी नाम है। वह सब पाप रूपी बालकों को खा डालने के लिए डाकनी रूप है।
अत्रि आदि मुनि बर बहु बसई, करहि जोग जप तप तन कसई। चलहु सफल श्रम सब कर करहूँ, राम देहु गौरव गिरि बरहूँ।
अत्रि आदि बहुत से श्रेष्ठ मुनि वहां निवास करते हैं जो योग जप और तप करते हुए शरीर को कसते हैं। हे राम जी, चलिए सबके परिश्रम को सफल कीजिए और पर्वत श्रेष्ठ चित्रकूट को भी गौरव दीजिए।
चित्रकूट महिमामित कही महामुनि गाई। आय नवाय सरित बर सिय समेत दो भाई। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
महामुनि वाल्मीकि जी ने चित्रकूट की अपरिमित महिमा बखान कर कही। तब सीता जी सहित दोनों भाइयों ने आकर श्रेष्ठ नदी मंदाकिनी में स्नान किया।
रघुबर कयउँ लखन भल घाटू, कतहु करहु कतहु अब ठाहर ठाटू। लखन दीख पए उतर करारा, चहुँ दिशि फिरऊँ धनुष जिमि नारा।
श्री रामचंद्र जी ने कहा, लक्ष्मण, बड़ा अच्छा घाट है, अब यहीं कहीं ठहरने की व्यवस्था करो। तब लक्ष्मण जी ने पयस्विनी नदी के उत्तर के ऊंचे किनारे को देखा और कहा कि इसके चारों ओर धनुष के जैसा एक नाला फिरा हुआ है।
नदी पनच सर सम दम दाना, सकल कलुष कलि साउज नाना। चित्रकूट जनु अचुल अहेरी, चुकई न घात मार मुठ भेरी।
नदी मंदाकिनी उस धनुष की प्रत्यंचा डोरी है और और शम दम दान बाण है। कलयुग के समस्त पाप उसके अनेकों हिंसक पशु हैं। चित्रकूट ही मानो अचल शिकारी है, जिसका निशाना कभी चूकता नहीं और जो सामने से मारता है।
अस कहि लखन ठाउ दिख रावा, थलु बिलोकी रघुबर सुख पावा। रमयु राम मनु देवन जाना, चले सहित सुरथ पति प्रधाना।
ऐसा कहकर लक्ष्मण जी ने स्थान दिखलाया। स्थान को देखकर श्री रामचंद्र जी ने सुख पाया। जब देवताओं ने जाना कि श्री रामचंद्र जी का मन यहाँ रम गया, तब वे देवताओं के प्रधान थवई मकान बनाने वाले विश्वकर्मा को साथ लेकर चले।
कोल किरात वेश सब आए, रचे परन तृण सदन सुहाए। बरनि न जाहि मंजु दुई साला, एक ललित लघु एक बिसाला।
सब देवता कौल भीलों के वेश में आए और उन्होंने पत्तों और घासों के सुंदर घर बना दिए। दो ऐसी सुंदर कुटिया बनाई जिनका वर्णन नहीं हो सकता। उनमें एक बड़ी सुंदर छोटी सी थी और दूसरी बड़ी थी।
लखन जानकी सहित प्रभु राजत रुचिर निकेत। सोह मदनु मुनि वेश जनु रति ऋतुराज समेत। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी।
लक्ष्मण जी और जानकी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी सुंदर घास पत्तों के घर में शोभायमान है। मानो कामदेव मुनि का वेश धारण करके पत्नी रति और वसंत ऋतु के साथ सुशोभित हो।
जय सिया राम।
जय सिया राम।